नमस्कार, मैं हूँ मृत्युंजय कुमार झा और CommoditySuperFast में आपका स्वागत है। और सुपरफास्ट की रफ्तार से ही इस वक्त gold का मार्केट बढ़ रहा है। आप देखिए कि MCX पर gold का भाव साढ़े तीन सौ रुपए से ज्यादा बढ़ चुका है और इक्यावन हजार सात सौ के ऊपर है gold. और ये तेजी आई है रुपए की कमजोरी की वजह से। आधा परसेंट से ज्यादा डॉलर के मुकाबले रुपया कमजोर हुआ, उसका इंपैक्ट हमने साफ तौर पर अभी आ, gold के ऊपर हमने देखा है। तो क्या ये तेजी gold की ओर बढ़ जाएगी? क्या आज बावन हजार के लेवल को भी हम देख पाएँगे? अब यहाँ से gold में होगा क्या, इसी पर पहले हम बात करेंगे। हमारे साथ अमित सजेजा, अमित सजेजा है मोतीलाल ओसवाल के। अमित जी, बहुत स्वागत है आपका। क्या लगता है आपको gold की ये तेजी बढ़ेगी आज?
जी नमस्कार मृत्युंजय जी। देखिए, एफओएमसी के ठीक पहले हम हम देख रहे हैं कि जिन्होंने शॉर्ट किया था gold पिछले तीन या चार सेशन में, वहाँ पर शॉर्ट कवरिंग का एक दौर दिखाई दे रहा है। तो मुझे लगता है कि ये ये दौर जारी रहेगा आज के सेशन में एटलीस्ट, और हो सकता है कि हम बावन हज़ार से बावन एक सौ के काफ़ी करीब जाएँ। तो जी मैं ये कह सकता हूँ कि जो तेज़ी है वो बरकरार रहेगी।
तो आप कह रहे हैं कि तेजी बनी रह सकती है, बावन हजार के ऊपर gold का भाव जा सकता है। ओके, तो चांदी में भी यही स्ट्रेटेजी होनी चाहिए।
जी देखिए, चांदी को आज बेस मेटल्स का भी सपोर्ट मिल रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं जिंक, एल्यूमिनियम और कॉपर तीनों में ही तेज़ी के आसार दिख रहे हैं। तो साथ ही चांदी जो पिछले दिनों में अंडर परफॉर्म कर रही है gold को, मुझे लगता है कि आज के दिन में करीबन सड़सठ हज़ार से सड़सठ हज़ार दो सौ तक के स्तर को छू सकती है। तो चांदी में भी तेजी आने की अच्छी उम्मीद है।
ठीक है, ओके, चांदी में भी आप कह रहे हैं कि तेजी बढ़ सकती है और सड़सठ हजार दो सौ रुपए तक चांदी का भाव जा सकता है। अब हम बात करते हैं कच्चे तेल की, क्रूड की। क्रूड का मार्केट तेज है और आप देखिए कि MCX पर कच्चा तेल आ, करीब करीब एक परसेंट ऊपर है, अठहत्तर सौ पचास के ऊपर है। कच्चे तेल में क्या करें अमित जी?
जी देखिए, ब्रॉडली अगर हम देखें तो पिछले दिनों में 98 से 99 डॉलर्स के आसपास डब्ल्यूटीआई क्रूड ने एक बेस फॉर्म कर दिया है। तो बाइंग ऑन डिप की रणनीति अपनाई जा सकती है। अगर 7950 के ऊपर प्राइसेस चलने लगती है तो हम 8000 के स्तर को भी पार होता हुआ देख सकते हैं। फिलहाल डिप पे बाइंग करना जरूरी है 7750 के आसपास।
ठीक है, ओके। अच्छा, नेचुरल गैस में भी बाइंग करना ठीक है क्या आज?
जी आ, मेरा मानना है कि फिलहाल जो प्राइसेस चल रही है वो एक टेक्निकल ब्रेकआउट के काफ़ी नज़दीक है, जो 766, 767 के आसपास आता है, जो ऑलमोस्ट सॉरी 466 के आसपास आता है। मैं समझता हूँ कि 463 पे भी मिलता है तो वहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। और जो कल की तेजी आई है वो एक्सटेंड होने की पूरी पूरी संभावना दिख रही है 472 से 473 रीजन में।
ओके, ठीक है। अच्छा, जिंक में क्या किया जाए? जिंक में अभी बाइंग करना ठीक है क्या? खरीदना चाहिए जिंक?
जी, जिस प्रकार मैंने अभी बताया कि कॉपर, जिंक और एल्यूमिनियम तीनों ही अच्छे दिख रहे हैं, तो मुझे जिंक इन सब में से बेहतर दिख रहा है। मैं समझता हूं कि 454 एंड हाफ के रीजन में अगर जिंक मिलता है तो बाइंग करना सही रहेगा और 357 का एक टारगेट होगा अपसाइड में, डाउनसाइड में 353 तक का एक स्टॉप लेके चला जा सकता है।
ठीक है, तो ये राय आपकी हो गई जिंक के ऊपर कि जिंक में क्या करना चाहिए। बहुत शुक्रिया अमित जी आपका जुड़ने के लिए, बताने के लिए कहां पर कमाई के मौके बनेंगे। और अब रुख करते हैं एक महत्वपूर्ण खबर का। खबर यह है कि एसईए यानी solvent extractors association of India ने आ, अपने मेंबर्स को, चूंकि बहुत सारे मेंबर हैं एडिबल ऑयल के जो प्लेयर हैं वो सी के मेंबर हैं, तो एसईए ने अपने मेंबर्स को चिट्ठी लिखी है और ये कहा है कि एमआरपी अभी खाने के तेल की ना बढ़ाएं, कंज्यूमर को राहत देने की पेशकश की गई है। और ये कहा गया है कि जो मेंबर हैं वो स्टॉक लिमिट का सख्ती से पालन करें। जो सरकार ने स्टॉक लिमिट बढ़ाया है अभी दिसंबर तक के लिए, उसका सख्ती से पालन करें और तय लिमिट से ज़्यादा का स्टॉक ना रखें। और जैसा कि अभी हमने आपको बताया भी सबसे पहले कि देश भर में इस वक्त छापेमारी चल रही है केंद्रीय टीम की और ये जांच हो रही है कि तय मात्रा से कहीं ज़्यादा का स्टॉक तो तेल और तिलहन का नहीं रखा जा रहा है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए आ, सी के प्रेसिडेंट बीबी मेहता जुड़ रहे हैं। मेहता जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आ, आपने पहले भी अपने मेंबर को, आपने जो पहले अपने मेंबर को चिट्ठी लिखी थी उसमें आपने कहा था कि एमआरपी घटाएं, इस बार आपने लिखा है कि एमआरपी ना बढ़ाएं, क्या मतलब समझे सर इसका?
देखिए, पहला तो मैं एक आपको क्लैरिफाई कि मैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हूँ, प्रेसिडेंट नहीं हूँ। प्रेसिडेंट मिस्टर अतुल चतुर अतुल चतुर्वेदी है।
हाँ, ईडी जी। हम्म जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
अभी जो थोड़े दिन में भाव बढ़े हैं तो इसके वजह से एमआरपी पे भी जो पहले कम की तो उसे प्रेशर आ रहा था, पर हमको ऐसा लगा है कि भाई अभी एमआरपी बढ़ाने का कोई समय, उचित समय नहीं है।
हम्म हम्म
कंज्यूमर को सही दाम पे तेल मिले इसके लिए हमने एडवाइस दी है और साथ में स्टोरेज कंट्रोल ऑर्डर जो गवर्नमेंट में इश्यू किया है उसका सख्ती से पालन करे ताकि कोई हैरेसमेंट नहीं हो।
हम्म हम्म हम्म। तो अभी तो सर एमआरपी आपने कहा कि बढ़ाने का उचित समय नहीं है, लेकिन अभी तो चूंकि हाँ
हाँ, नहीं, क्योंकि हमारी जो एक मिनट, इसके लिए उचित समय नहीं कि जो इंपोर्ट आ रहा है।
नहीं नहीं मैं मैं इसमें इसमें दूसरा सवाल जोड़ रहा था सर कि आपने कहा कि बढ़ाने का उचित समय नहीं है, लेकिन अभी तो आप कल भी हमारी बात हो रही थी, आपने कहा था कि दाम घटने शुरू हुए हैं, तो घटाने का उचित समय है क्या एमआरपी अभी?
हाँ हाँ, नहीं इतने तो <laughs> आप बराबर पकड़ रहे हैं।
<laughs>
थोड़े दिन में भाव घटे हैं मगर वो पाम का घटे हैं, सोया सन उनके घटे नहीं है।
हाँ।
पहले तो ये मैं क्लेरिफाई कर दूं।
हाँ।
और जो पाम के जो बड़े हैं, पाम सॉरी बाकी के में एमआरपी बढ़ाने के कोई अगर सोच रहा है तो हमने एडवाइस किए कि भाई सही समय वक्त नहीं है कि already price are on the higher level.
हम्म।
अगर जब भी नीचे आज
लेकिन सर आप जब चिट्ठी लिखते हैं ना एमआरपी घटाने वाली, उसमें ज़्यादा मज़ा आता है, बढ़ाए नहीं इसमें उतना मज़ा नहीं आ रहा है।
नहीं, हमने तो बोला कि अभी ज्यादा बढ़ाने की मत बात करो, जो जहाँ बैठे वहीं बैठे रहो, बढ़ाए मत, ताकि कंज्यूमर को ऐसा नहीं लगे कि भाई इंडस्ट्री मुनाफा कर रही है।
अच्छा। हाँ। हाँ।
आज और हम गवर्नमेंट की थोड़े भी सहमत है कि वो चिंतित है और हम उसके शेयर कर रहे हैं कि उनकी चिंता का विषय जरूर है कि कभी इतने एडिबल ऑयल के प्राइस ऊपर नहीं गए थे, पर जो जैसे कल भी लिखा था ये हमारे हाथ में नहीं है, इंटरनेशनल प्राइस ऊपर जा रही है तो उसके वजह से लोकल प्राइस ऊपर जा रही है।
हाँ, ठीक बात। हम्म। ठीक बात। राइट सर। हम्म। हम्म। हम्म।
और दूसरा जो आज मस्टर्ड है या तो सोयाबीन है, वो सारा प्रैक्टिकली किसानों के पास माल पड़ा है और किसानों तो स्टोरेज कंट्रोल ऑर्डर में है नहीं, तो वो तो सोचते, और जैसे कि लास्ट टाइम भी भाव बढ़े थे, ये भाव में बेचना चाहते हैं, तो इसके वजह से वो भी एराइवल नहीं आ रहा है, एराइवल नहीं है, और जो एराइवल आता है ऊपर की भाव में आ रहा है तो पैरिटी नहीं बैठ रही है।
ठीक बात। जी। हम्म। ठीक है। ओके। ठीक बात है।
हाँ जी।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मेहता आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और डिटेल में बताने के लिए कि अभी खाने के तेल का सिचुएशन है क्या। छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद चार बजे की तमाम बड़ी खबरें।